असलाँ मैं ओलेकुम दोस्तर मैं हूँ शाहरुख। दोस्तो कि आप लोगों में से कभी भी किसी नहीं ये सुना है लक्षमी के बारे में ? लेकिन आप लोग बहुत ज़ादा भी गेस कर रहे होंगे कि शायद ये लक्षमी गौड के बारे में बात कर रहा है या फिर आप लोग गेस कर रहे होंगे कि शायद ये बेटियों को लक्षमी कह रहा है या फिर आप लोगों में से कुछ लोग ये भी गेस कर रहे होंगे कि शायद ये पैसों को लक्षमी कह रहा है लेकिन दोस्तों मैं आप लोग को बता दूँ मैं बात कर रहा हूं लक्षमी कोईन के बारे में RBI ने कह दिया था और RBI ने बता दिया था कि लक्ष्मी कोईन को कभी भी रिलीज किया जा सकता है और दोस्तो ओफिशियल डेट ये निकल दोस्तो सबसे पहले मैं आप लोगो को बता दू कि लक्ष्मी कोईन हो या जीओ कोईन हो दोनों ही के दोनों क्रिप्टो करेंसिज हैं तो मैं लिंक छोड़ दूँगा डिस्क्रिप्शन में आप वह वीडियो देख लीजिए अब समझ में आ जाएगा कि आखिर ये भी आ सकती है लेकिन अगर यह आएगा तो कौन से जादा फायदे मंद रहेगा क्योंकि दोस्तों ऐसा हो सकता है कि दोनों के सॉफ्टियर्स जो इस्तिमाल किया जाए वह भी काफी हद तक सेम तरीके से काम करें तो यहां पे दोस्तों सब कुछ एक जैसा हो सकता है लक्षमी क छीज क्या है दोस्तों सबसे पहले में आप लोगों को बता दू कि क्रेप्टो करिंसी जैसा strengths का इस्ते क्योंकि दोस्तों जैसे आप जानते हैं कि इंडिया में कोई भी क्वाइन अभी तक लीगल टिंडर नहीं है तो यहाँ पे जो लक्षमी क्वाइन आएगा वो एक तरह से लीगल टिंडर बनाया जाएगा जिसका इस्तेमाल आप कर पाएंगे बहुत इतरह के अलग-अलग काम में दोस्तों सबसे अची बात यह है कि आप इस लक्षमी क्वाइन को माइन भी कर पाएंगे अपने मुबाइल फोन से यानि कि जैसे आप बिटकॉाइन इथिरियम वगरा को माइन करते हैं और घर बैठे बैठे कुछ बिटकॉइन कुछ इथिरियम कमा लेते हैं वैसे ही दोस्तों आप मुबाइल माइनिंग करके लक्षमी कॉइन भी कमा पाएंगे और दोस्तों जो मुबाइल माइनिंग होगी वो भी फूली डिसेंट्रिलाइजड होगी तो इसमें आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा किसी भी तरह का डर्ड नहीं होगा और दोस्तों य को किसी भी तरह का Central से कोई भी लेना देना नहीं है और दोस्तों यह रॉवर नेटवर्क को सपोर्ट करेगा यानि कि दोस्तों जो भी इससे transactions होंगी वह एक सूपर कंप्यूटर से होकर के गुजरेंगी जो कि दोस्तों आपको बहुत सारे अलग-अलग services देपाएंगी जैसे कि आपको VPN service चाहिए या फिर डोमेंड निमिंग सिस्टम चाहिए तो यह सब भी दोस्तों आपको सब कुछ बहुत ही असानी से मिल लाएगा इस रॉवर नेटवर्क के द्वारा तो यह काफी जादा प्रॉमिसिंग लक्ष्मी कोईन है दोस्तों मैं आप लोग को बता दूं कि 2012 में ही लक्ष्मी कोईन को बनाया गया था और उसी वक्से जर्नी शुरू हो गई थी लेकिन 2017 के quarter 3 में इसे रिलाँच किया गया यानि कि दोस्तों इसे ओफिशिल कर दिया गया कि 2018 में इसे लाँच कर देना है और दोस्तों quarter 2 यानि कि हो सकता है कि में जून तक इस लक्ष्मी कोईन को लाँच कर दिया जाए और हो सकता है quarter 3 2018 से P2P और mobile mining दोनों को ही शुरूआत कर दिया जाए तो अगर आपको जियो कोईन का इंतिजार है तो मुझे उससे ज़्यादा लक्ष्मी कोईन का इंतिजार है क्योंकि यह लक्ष्मी कोईन काफी ज़्यादा promising लग रहा है अब दोस्तों क्रिप्टो करेंसी आने से सबसे अच्छा फायदा होगा उन foreigners को जो हमारे देश में घूम करके यहाँ पर आसानी से वो लोग invest कर पाएंगे यानि कि मान लीजे कोई foreigner है और उसके पास धेर सारे डॉलर से या फिर उसके पास कोई bitcoin है तो मान लीजे दो दोस्तों उसे चाहिए कि किसी चीज़ को खरीदना है तो यहाँ पर अगर centralized हो जागा RBI के तरफ से cryptocurrency जो की लक् सानी से ट्रांसफर करके पे कर पाएंगे हमारे देश में तो इस तरह से हमारी जो देश है काफी ज़द एकोनॉमिकली डेवलॉप भी करेगी और काफी अच्छे से दोस्तों हमें एक सुविधाएं भी मिलेंगी अब दोस्तों आपको पता है कि यहाँ पे government ने कह दिया है क वो अभी तक इंडिया में legal tender नहीं है इसका मतलब यह है कि आप legally जो है उनसे transactions नहीं कर सकते हैं कहीं भी जो तो उनसे कुछ भी चीज़ परचेस नहीं कर सकते हैं यहाँ पे एक हमारा legal tender बन जाएगा अगर कोई एक crypto currencies आएगा और इससे फायदा दोस्तों बहुत ज़्यदा कर पाएंगे और भी डिजिटली दोस्तों हम लग secure हो पाएंगे क्योंकि crypto currencies को तो आप कहीं भी ले जाकर के securely रख सकते हो और उसका password सिर्फ और सिर्फ आपके पास होता है जिसे hijack करना जिसे चुराना इतना असान नहीं होता है तो ऐसे में हमारे देश का cryptocurrency होना वो बहुत ह चलेगा हाला कि launch होगी तो सिर्फ एक ही नहीं दोस्तों देखिएगा दो-दो cryptocurrency साथ में launch होने वाली हैं पहले हो सकता है कि होगा हमारा देश का पहला लक्षमी कोईन और उसके बाद में होगा जियो कोईन एक सरकारी और एक private तो दोनों में कौन बहतरीन होगा ये तो launch के ब फरोसा करें कि आगे ये बढ़े हो और आपको फैदा हो किया ऐसा होगा तो इसका जवाब जरूर आप लोग दीजिए लेकिन दोस्तों एक लास्ट बात मैं कहना चाहूंगा कि जो सबसे बड़ा फैदा होगा वह यह कि आज तक आप कहते थे कि आरे भाई हमारे घर में हमा आरे मोबाइल में भी लक्षमी आ गई तो दोस्ते में हूं शारुख और आज का मारी वीडियो देखने करें शुक्रिया अगर आपको समझ में आया कि लक्षमी क्या है और जियो क्या है तो आरे चलों को सब्सक्राइब किजिए और मैं वीडियो इस प्लाइक सेन कमेंट कि भी आजाओ जये Thank You